Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, एक बात मेरी ध्यान से सुनना। दिल के सच्चे लोग भले ही अकेले रह जाएँ, लेकिन उनका साथ वो ईश्वर, वो परमात्मा कभी नहीं छोड़ता। वो हमेशा उनका साथ देता है। हालात कैसे भी हों जीवन में, खुद को कभी भी बिखरने मत देना, टूटने मत देना, क्योंकि लोग टूटे हुए मकानों की ईंटें तक उठाकर ले जाते हैं। इंसान जब सोचता है कि उसके दुखों का कभी अंत नहीं होगा, तब उस मालिक का दिल पिघलता है और वो संकेत भी करता है कि सुख उस इंसान का इंतज़ार कर रहा है। हिम्मत मत हार, उठकर दुखों का सामना कर, सुख का स्वागत करने के लिए तैयार हो जा। ये मत समझ कि सारी दुनिया तेरे खिलाफ है। कोई एक है जो तेरा साथ देने के लिए बेहद इंतज़ार कर रहा है तुम्हारा। कोई है जो तेरा दुख दर्द बांटना चाहता है। कोई है जो तेरी ज़िंदगी के अंधेरों में रोशनी लाना चाहता है। जब भी भगवान से प्रार्थना करो तो डर से नहीं, प्रेम से करा करो, जैसे अपने माता पिता से करते हो। छोटी छोटी बातों पर भगवान तुमसे नाराज़ हो जाए, वो ऐसा तो नहीं है। वो तो बल्कि इस बात की प्रतीक्षा कर रहा है कि कब हम उसे अपने बीच ढूंढ लें। और जहाँ तक रही बात भाग्य बदलने की तो अपने कर्मों के फल सबको भुगतने होते हैं मेरे बच्चों, खुद भगवान को भी। इसलिए प्रार्थना भगवान से भाग्य बदलने के लिए नहीं करनी चाहिए। मेरे बच्चे, तुम्हें ये क्यों लगता है कि मैं तुमसे नाराज़ हूँ, तुम्हारी प्रार्थना नहीं सुन रहा हूँ? तो ऐसा मत सोचा करो। हमें कभी किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, कभी किसी की बेइज्जती भी नहीं करनी चाहिए। हालात चाहे कैसे भी हो जीवन में, हमें लोगों के साथ पूरी विनम्रता के साथ, आदर के साथ, अदब से पेश आना चाहिए। और कभी अपनी बात रखनी भी हो, अपनी हद में रहकर पूरे एहतियात के साथ रखनी चाहिए मेरे बच्चों। कभी भी अपने व्यवहार को, आचरण को किसी के प्रति दूषित मत करना। अपने आचरण शुद्ध रखो, अच्छे रखो, नेक रखो। अगर तुम्हारा भाव अच्छा होगा, तुम्हारा व्यवहार अच्छा होगा, तो वो ईश्वर, वो परमात्मा तुमसे बहुत प्रसन्न होंगे। अपने रास्ते से भटका हुआ इंसान जब रास्ते पर आता है तो मुझे बहुत खुशी होती है। और तुमने अब एक नेक रास्ता चुन लिया है। तुमने जो अध्यात्म का रास्ता चुना है वो किसी किसी के नसीब में होता है। मैं जानता हूँ कुछ लोग तुम्हारी स्थिति का, तुम्हारे इस रास्ते के चुनने का तुम पर मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन उन्हें उड़ाने दो। लेकिन जब तुम बहुत दूर तक आ जाओगे और तुम सफल हो जाओगे ना इसी रास्ते पर चलते चलते, तब वो उनको बहुत पछतावा होगा अपने व्यवहार के प्रति। और ये ही तुम्हारी सबसे बड़ी जीत होगी भक्ति के मार्ग पर।
अपनी ज़िम्मेदारी ना संभालने वाला इंसान जब अपनी ज़िम्मेदारी संभालना चाहता है तो मुझे बहुत खुशी होती है। परिवार का करता धरता परिवार के घर के सदस्य को सुखी रखने का प्रण उठा लेता है, तब मैं खुश होकर, प्रसन्न होकर उसके लिए मालिक से दुआ माँगता हूँ। जिसका अपने गुरु पर विश्वास है, उसके लिए दुनिया की हर कठिनाई आसान हो जाती है। जितना तुम मुझ पर दृढ़ विश्वास रखते हो ना, तुम्हारी हर समस्या बहुत शीघ्र समाप्त हो जाएगी। मैं तुम्हारी हर समस्या हल कर दूँगा। हमसे अधिक हमारे गुरु को हमारे कल्याण की चिंता रहती है, इसलिए गुरु के आदेशों का पालन करना चाहिए। दूसरों के मधुर वचनों पर ना जाकर हमें अपने गुरु उपदेश कभी नहीं भूलना चाहिए। अपने आप को सच्चे दिल से अपने गुरु को समर्पित कर दोगे तो वो तुम्हें इस भवसागर से भी पार कर देंगे, क्योंकि गुरु के सामने भवसागर का अस्तित्व वैसा ही है जैसे सूर्य के सामने अंधेरे का। इसलिए अपने गुरु पर दृढ़ विश्वास रखा करो, अपने ईश पर, अपने भगवान पर पूरा भरोसा रखो, वो भी तुम्हें भवसागर ज़रूर पार करा देंगे। और तुम्हें कभी-कभी किस बात की इतनी चिंता होती है, सुबह सुबह ही तुम बहुत उदास होते हो। यदि हर सुबह नींद खुलते ही किसी लक्ष्य को लेकर आप उत्साहित नहीं हैं तो आप जी नहीं रहे हैं, सिर्फ जीवन काट रहे हैं। आसमान में देखो, हम अकेले नहीं हैं, पूरा ब्रह्मांड, पूरा संसार हमारे साथ है, जो मेहनत करने वालों के सपने पूरे करने में उनकी सहायता करता है। इसलिए कभी खुद को अकेला मत समझा करो। तुम एक योद्धा की भांति हो मेरे बच्चों, और योद्धा वो नहीं होता जो हमेशा जीते। योद्धा तो वो है जो हर परिस्थिति में लड़े, कभी भी किसी भी परिस्थिति में हार न माने, अपना कदम पीछे ना हटाए। याद रखो, हम वही बनते हैं जो हमारे विचार हमें बनाते हैं, जैसा हम सोचते हैं। इसलिए ध्यान रखो कि आप क्या सोचते हो। विचार ही हैं जो दूर तक हमें ले जाते हैं। अपने कर्म पर विश्वास रखिए, राशियों पर नहीं। राशि तो राम और रावण की भी एक ही थी मेरे बच्चों, लेकिन नियति ने उन्हें फल उनके कर्म अनुसार ही दिए थे। हमेशा जीवन में अच्छे कर्म करते रहो, किसी से बदला लेने में अपनी जिंदगी के ये कीमती पल समय व्यर्थ मत किया करो, क्योंकि जो आपको चोट पहुंचाते हैं वे अपने कर्म का स्वयं सामना भी करेंगे। और याद रखना हमेशा, आपका सबसे कठिन समय अक्सर आपके जीवन के सबसे महान क्षणों की ओर ले जाता है।
इसलिए आगे बढ़ते रहो। अगर जीवन में कठिन परिस्थितियाँ देख भी रहे हो ना तो घबराओ नहीं, क्योंकि कठिन परिस्थितियाँ अंत में मज़बूत लोगों का निर्माण ही करती है और तुम उनमें से एक हो। मैं जानता हूँ कुछ लोग तुम्हें बुरा बनाने में मजबूर कर देते हैं, लेकिन तुम उनकी आदतों के आगे खुद को मत हराया करो। इंसान तब बुरा बनने के लिए मजबूर हो जाता है जब लोग उसकी अच्छाई का फ़ायदा उठाने लगते हैं। जीवन की सबसे बड़ी गलती वही होती है जिस गलती से हम कुछ सीख नहीं पाते हैं। ज़्यादा साफ़ दिल वाले इस संसार में जी नहीं सकते, क्योंकि खुद का बुरा उनसे सहा नहीं जाता और किसी का बुरा वो कर नहीं सकते। अच्छा कार्य करने वाला कभी भी सम्मान का भूखा नहीं होता है, क्योंकि उसका कार्य खुद उसे सम्मान का पात्र बना देता है। जैसे जैसे आयु बढ़ती है, तुम्हें ये एहसास होने लगता है कि तुमने व्यर्थ ही उन लोगों को महत्व दिया जिनका तुम्हारे जीवन में कोई योगदान भी नहीं था। तुमने जीवन की कठिन से कठिन परिस्थितियों का अकेले ही सामना किया है। तुम एक योद्धा की भांति हो, कभी भी हारना मत। जीवन में हार मान जाना इंसान के जीवन का सबसे बड़ा दुर्भाग्य होता है, इसलिए कभी भी हार मत मानना, क्योंकि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। जो तुम मन में ठान लेते हो ना, वो ही प्रकृति तुम्हें देती है। अगर तुम कोशिश करते रहोगे तो एक ना एक दिन तुम वो काम ज़रूर मिल जाएगा जिसकी कि तुम लायक हो। वक्त लगता है, लेकिन परिश्रम का फल तुम्हें ज़रूर मिलता है मेरे बच्चों। हमेशा खुश रहो। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे हरदम साथ है। मैं हर पल तुम्हारी और तुम्हारे परिवार की रक्षा कर रहा हूँ। हमेशा कल्याण हो तुम्हारा। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।